सब्सक्राइब कीजिए हेल्फ प्लस गेमर्स के यूट्यूब चैनल को और प्रेस कीजिए सपैदा इकन को देटाइस वीडियो के नौटिक्रिशन सबसे पहले पाने के लिए असलाम लेकुम फ्रेंज्स कैसे आप सब लोग आज किस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं कि आप किस तना डिरेक्ट ली अपने एंडोइड आमिडेटर को चिला सकते हैं अगर आप एंडोइड गेम्स का अपने विंडोस पर जुलाने के लिए यूज करते हैं तो यह आइंडोइड गेम्स को विंडोस पर कैसे खेलते हैं तो इसके लिए मैं एक वीडियो बना चुका हूं जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा महासर जाकर आप इस वीडियो को देख सकते हैं तो बढ़ते हैं अपनी टॉपिक के तरफ मैं आपको बताने गेम्स को चलाते हैं और यहां से आपको यहां पर प्ले कर देते होगे और आपका वह जो इंजर्न होजाता होगा लेकिन यहां पर मैं आपको बता नूँ के जो टैंसन गेमिंग बड़ी है वो पूरा एक एंड्रोइड है क्योंकि वो हमें एक एंड्रोइड सिस्टम ही बना कर दे देता है अगर आपने मेरी पिछली वीडियो देखी थी तो इसमें मैंने बताया था कि अब इंजन डाउलोड हो रहा है जब वो इंजन डाउलोड हो रहा था तो एक्चलि हमारा एंड्रोइड सिस्टम डाउलोड कर रहा था तो सबसे पहले आपको इस पीसी में आना है अब वो जो इंजन वो डाउलोड करता है वो सबसे लास वाली ड्राइब में करता है या सबसे लास वाली ड्राइब में या फिर उस ड्राइब में जिसमें सबसे जादा स्टॉरेज फ्री हो यहां पर आपको दे Golden एक सबसे लास्वारी ड्राइब में समय सबसेताई ड्राइब में मैं आता हूं यहां पर आपको देखना है आपको program files और एक 않고 ये फॉलडर आपको mलेंगे अगर यहां उपको अपनी last drive में नहीं मिलते तो आपका अपनी सब ड्राइब्स को चेक का लेना जितनी भी है और जिस ड्राइब में आपको प्रोग्राम फाइल्स और टैम का फोल्डर मिल जाए उसमें आपको एंटर काल लेना है तो यहाँ पर मैंने इस ड्राइब में एंटर काल लिया है अब आपको मुझे फॉलो करते जाना है ये फॉल्डर्स के नेम आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएंगे सबसे पहले आपको उपन करना है प्रोग्राम फाइल्स को प्रोग्राम फाइल्स को उपन करने के बाद TX Game Assist को आपको उपन करना है जैसे आप TX Game Assist को उपन करेंगे उसके बाद आपको लास वाला फोल्डर यू आई को उपन करना है यू आई को उपन करने के बाद यहां पर आपको मिलेगा Android Emulator जी हां Android Emulator तो यह हमारा गोल यहां तक हमने पहुंचना था अब आप इसको में एक साइट पर करता हूँ इस विन्टो को और यहां से आपको Android Emulator को राइट क्लिक करके बाद ड्राइट करना है राइट बटन को आपको प्रेस की रखने माऊस के और डेक्स्ट्रो पर ड्राइग करने के बाद आपको क्लिक करना है जैसे आप क्लिक करेंगे आपके एक शोटकट क्रियेट हो जाएगा यह आपका Android Emulator बन चुका है जो कर आपके Android Operating System को चला देगा यहां पर मैं इसको उपन करता हूँ उपन करने के बाद आपको Administrator Permission देनी है और Administrator Permission देने के बाद Loading स्टार्ट हो जाएगी आपका Android है वह चलने लग जाएगा यहां पर आप देख सकते हैं Anti-cheat System इस फोर्स यानि कि आपका Android जो है वह लाँच हो रहा है Anti-cheat System इस फोर्स से क्योंकि आप जानते है PUBG Mobile में आजकल बहुत ही जादा हैकर्स और PUBG Mobile को Mostly Emulator पर ही हैक किया जाता है इस फोर्स से जो Emulator वाले हैं उन्होंने Emulator के अंदर भी Anti-cheat System रखा है ताकर कोई Cheating ना करें यहां पर आपको इसके हैं आप खाया ऊभच सकते हैं अमडरा आπα आरे देख से हमारा आमुलेटर ल्वश ओर धार है देखने रभी मैंने सिर्फ और लृटी ही की इस चुरूर रहा यहां पर गौर आपको प्रिटिंग सिस्टम है तो आप कहेंगे यहां पर बाकी अपनी नजर आरी यहां पर आपको प्ड़ाना होगा एफ 9 यहां फंक्शन डॉव में एफ 9 बटन प्रेस करेंगे यहां पर आप देख सकते हैं सेटिंग्स ब्राउजर गाजरी सूपर उसर डाउनलोड और ब मर्टी टास्किंग भी कार सकते हैं मतलब डिरेक्टर गेम को चला के बैक कर के दूसरी गेम को चला सकते हैं और आपको गेम लुप चलाने की कोई जरूरत नहीं कि हमने बाहर शोटकेट बना दिया यहां से डिरेक्ली आप शोटकट पर जाएं और आके आप अपनी गेम को इंजोई कीजिए जैसे मिया पर सेटिंग से आता हूं और यह डिरेक्टली मेरी सेटिंग्स चल गहीं दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जूरूर कीजिएगा अगर आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करते आगे ज चालओ आपको बीडियो को सब्सक्राइब उस्टों भाइस तो मौत सया हैँएग्स gyangDiru, सब्सक्राइब कर ढाना हुआएब का चैनल उस्टष smartabout क्मौत शाइब किया है